तो Neware टेक क्लास में आपका स्वागत है। आज हम विद्युत ऊर्जा, उष्मीय ऊर्जा और मैग्नेट से रिलेटेड बहुत सारे जो क्वेश्चन बनाए गए हैं, ठीक है, उनको लेके आया हूँ और मतलब बहुत अच्छे से देखना है आपको और कैसे किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है मैं लेके आया हूँ और कैसे ध्यानपूर्वक देखना है और आसानी से कैसे सॉल्व किया जाता है वो चीज़ आपको बता रहा हूँ। बहुत ही इजी वे में बताऊंगा आपको, बहुत ही सिंपल भाषा में, हिंदी भाषा में, बहुत ही आसानी से, मतलब ये है कि आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। विद्युत ऊर्जा को मापने की, सॉरी, विद्युत ऊर्जा का सूत्र क्या है? मतलब विद्युत ऊर्जा मतलब होता है इलेक्ट्रिक एनर्जी। ठीक है, विद्युत ऊर्जा का मतलब क्या होता है? विद्युत मतलब होता है इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक होता है और ऊर्जा मतलब होता है एनर्जी। ठीक है, एनर्जी। ठीक है, तो कुल मिला के इलेक्ट्रिक एनर्जी का फार्मूला, जनरली आप एनर्जी मीटर के बारे में सुने होंगे, ऊर्जा मीटर, ऊर्जा मीटर बोलते हैं ना, जिससे एनर्जी मेजरमेंट करते हैं, विद्युत ऊर्जा का माप मापा जाता है, किस टाइप से मापा जाता है, ये सारा चीज़ आपको बताऊंगा। तो विद्युत ऊर्जा का सूत्र क्या है, ठीक है, तो बात कर रहा है विद्युत की बात कर रहा है, तो विद्युत ऊर्जा का जो सूत्र होगा वो क्या होगा? विद्युत की बात कर रहा है मतलब ये है कि, कि आ, किसी भी हम आ, कोई भी डिवाइस विद्युत से चलने वाली या विद्युत से कार्य करने वाली कोई भी डिवाइस को हम सबसे पहले क्या वोल्टेज दिया जाता है। वोल्टेज जैसी वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो करंट का फ्लोवेशन होगा। मान लो ये जैसे कि बल्ब है, ठीक है, अब ये बल्ब में हमने ये दो तार इस टाइप से जोड़ दिए, ठीक है, और यहाँ पे बैटरी की सप्लाई लगा देते हैं, ठीक है, तो यहाँ से सबसे पहले क्या होगा, वोल्टेज अप्लाई करना होता है। ये मान लो ये कोई आपका लैंप है और लैंप में वी वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे करंट का फ्लोवेशन होगा आई, ठीक है, तो वी सबसे पहले अप्लाई करना। अब वी अप्लाई क्यों करते हैं? क्योंकि वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो वो इलेक्ट्रॉन को पुश करेगा, ढकेलेगा, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन ढकेलेंगे मतलब इलेक्ट्रॉन गति करने लगेंगे तो कर, उसी को इलेक्ट्रॉन जब मूवमेंट करने लगते हैं या गति करने लगते हैं उसी को क्या बोला जाता है, करंट कहा जाता है। और उनको ढकेलने के लिए जो फोर्स लगाया जाता है उसको क्या बोलते हैं हम, वोल्टेज बोलते हैं। अब ये वोल्टेज और करंट के बारे में तो हमको ये मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, ये ये चीज़ तो पता चल गया हमको। अब लेकिन क्या होता है कि कितने समय के लिए आपने ये बैटरी का कनेक्शन ये लैंप से लिया गया है, मतलब ये है कि लैंप को कितने समय तक के बैटरी लगा के आप चला रहे हो या उसको प्रकाशित कर रहे हो, ये टाइम का भी मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। तो कुल मिला के ये समझ आया कि वोल्टेज, धारा और टाइम तीनों एक साथ मल्टीप्लाई होंगे तो विद्युत ऊर्जा बन जाएगी। ठीक है, क्या बन जाएगी? इलेक्ट्रिक एनर्जी बन जाएगी। मतलब ये है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी ई इक्वल हो जाएगा क्या, ठीक है, विद्युत ऊर्जा ई इक्वल क्या होगा, voltage into current into टाइम, ये तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ही क्या बन जाएगा, विद्युत ऊर्जा हो जाएगी। उसी को क्या बोलेंगे, विद्युत ऊर्जा। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा, पहला वाला इसका राइट आंसर होगा। I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक बीओटी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ये आईएमपी क्वेश्चन है, इसको मार्क कर लो आप तो, ठीक है। ये बार बार मैं बता रहा हूँ कि जो भी आईएमपी क्वेश्चन है उसको मार्क करना है, ठीक है। मार्क कहाँ करना है, तो क्वेश्चन के ऊपर मार्क कर दिए कि बोले ये आईएमपी क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक बीओटी बराबर क्या होता है, ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस मतलब ये इस टॉपिक में सबसे जो इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन हो जाता है वो ये बीओटी से रिलेटेड हो जाता है, ठीक है। बी मतलब होता है यहाँ पे फुल फॉर्म बीओटी का। सबसे पहले तो ये बताऊँ आपको कि बीओटी का एक्चुअल में फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि जब तक कि आपको फुल फॉर्म पता नहीं होगा तब तक कि आप कोई भी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो किसी भी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व करने के लिए मेन चाहिए रहता है, उसका फुल फॉर्म चाहिए, उसकी मीनिंग चाहिए, उसके कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। तो बी मतलब होता है यहाँ पे बी का, अ, मतलब है बोर्ड, बी का मतलब क्या होगा यहाँ पे बोर्ड, ओ का मतलब होता है ऑफ, ठीक है, और यू का मतलब होता है ट्रेड, यू का मतलब क्या होगा, बोर्ड ऑफ ट्रेड, ठीक है। पूरा फुल फॉर्म क्या हो गया, बोर्ड ऑफ ट्रेड। एक बीओटी बराबर होता है, ठीक है, एक बीओटी बराबर क्या होता है, ठीक है। तो एक BOT, BOT board of trade unit बराबर होता है kilowatt, kilowatt hour divided by एक हज़ार। मतलब ये है कि किलोवाट चाहिए और हावर टाइम चाहिए, ठीक है, और डिवाइडेड कर देंगे एक हज़ार का हम डिवाइड कर देंगे तो वो ही एक बीओटी हो जाएगा, बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट, ठीक है, बीओटी यूनिट कहा जाता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वाट हावर प्रति एक हज़ार नहीं हो सकता है, ठीक है, किलोवाट हावर प्रति एक हज़ार मतलब किलो वाट हावर में एक हज़ार का भाग देंगे, मतलब किलो वाट हावर में एक हज़ार का भाग दे देंगे तो क्या बन जाएगा, board of, board of trade unit बन जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट, विद्युत ऊर्जा की खपत का सूत्र। विद्युत ऊर्जा की जो खपत कंज्यूम करते हैं, खपत मतलब होता है कंज्यूम करना, ठीक है, मतलब जो ख-, खर्च करना, खपत मतलब होता है खर्च करना, और विद्युत ऊर्जा को खर्च करने, अ, का सूत्र क्या है, ठीक है। तो विद्युत ऊर्जा जो खर्च होती है हमारे घरों में या फैक्ट्री में या कहीं पे भी इंडस्ट्री में या कोई भी हॉस्पिटल या बैंकिंग सेक्टर में, कहीं पे भी इलेक्ट्रिसिटी की जो एनर्जी है वो कंज्यूम होती है, खर्च होती है, ठीक है। तो उसका सूत्र क्या होता है, किस सूत्र के माध्यम से यूनिट निकाला जाता है, ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो कभी भी याद रखना कि हम घरों में कितना लोड लगाए हैं, ठीक है, और कितने घंटे तक के उस लोड को चला रहा है। जैसे लोड मतलब होता है पंखा, कूलर, मिक्सर, ग्राइंडर, फैन, ये सारा ट्यूबलाइट और जितने बल्ब जलाते हैं, टीवी का यूज कर, इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाले जितने भी डिवाइस होते हैं जिसका यूज करते हैं हम अपने दैनिक कार्य के लिए यूज करते हैं, ठीक है, वो क्या होता है, वो पावर हो जाती है उसकी, ठीक है। और उस पावर में कितनी पावर का यूज कर रहे हो और कितने घंटे तक के यूज कर रहे हो, कितने समय तक के यूज कर रहे हो, उसका पूरा मल्टीप्लाई कर देते हैं और मल्टीप्लाई करने के बाद एक हज़ार का भाग दे देते हैं, ठीक है। जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, इसका जो राइट आंसर होगा किलोवाट हावर बटे एक हज़ार। विद्युत ऊर्जा की जो खपत का जो फार्मूला है किलोवाट हावर बटे एक हज़ार। अब ये कैसे आया, तो मान लेते हैं कि एक हज़ार वाट का आपने बल्ब लगाए हो, मेन सप्लाई से कनेक्ट करके लगाए हो, और उसको एक घंटे तक के, कितने घंटे तक के, एक घंटे तक के आपने जला लिए या प्रकाशित कर लिए कंटिन्यू लगातार, ठीक है, और उसमें डिवाइडेड एक हज़ार का भाग दे देंगे हम, तो बराबर आ जाएगा क्या, एक हज़ार में से एक हज़ार कैंसिल आउट हो जाएगा, और जब एक हज़ार में से एक हज़ार कैंसिल आउट हो जाएगा तो बचेगा क्या, एक। तो एक यूनिट, जनरली हम बिजली बिल का जो भुगतान करते हैं यूनिट के हिसाब से करते हैं, तो एक हज़ार वाट का आपने बल्ब लिया और एक घंटे तक के उसको रन कराया, ठीक है, प्रकाशित करवाया और एक हज़ार का भाग दे दिए तो एक यूनिट आ गया, और एक यूनिट लगभग आठ रुपये, दस रुपये, बारह रुपये जितने के भी बिके हो, ठीक है, जितना भी बिल पे करना हो यूनिट के हिसाब से रहता है। यदि आठ रुपये चल रहा है, ठीक है, टैरिफ के हिसाब से चलता है, ये टैरिफ के बारे में बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो अलग-अलग जगहों के लिए डोमेसियल पर्पज के लिए अलग टैरिफ होता है, इंडस्ट्रियल पर्पज के लिए अलग टैरिफ होता है, मतलब ये कि सभी अलग-अलग पर्पज के लिए अलग-अलग टैरिफ का यूज किया करते हैं हम। तो विद्युत ऊर्जा की खपत का सूत्र क्या बन जाएगा आपका, किलोवाट आवर बटे एक हज़ार। I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ आया। एक यूनिट बराबर होता है, ठीक है, एक यूनिट अब भी जस्ट बताया मैंने, घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो एक यूनिट, एक यूनिट बराबर क्या होगा, तो एक यूनिट बराबर निकालने का फार्मूला क्या है, किलोवाट ठीक है, हावर बटे एक हज़ार, ठीक है। ये हावर जो होता है, टाइम को हमेशा हावर में लिया जाता है, घंटे में लिया जाता है, ये चीज़ याद रखना। एक यूनिट निकालने का ये फार्मूला हो जाता है और इसी के माध्यम से हम जो भी कैलकुलेशन करते हैं अपने घरों में भी, इंडस्ट्री में और बड़े-बड़े जहाँ सेक्टर होते हैं, ठीक है, वहाँ पे एक यूनिट निकालने का फार्मूला ये हो जाता है। जितने यूनिट के हिसाब से, ठीक है, निकालना हो उतना निकाल सकते हो, ठीक है। I hope कि तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर होगा किलोवाट हावर बटे एक हज़ार। फिर उसके बाद नेक्स्ट है, एक किलोवाट हावर बराबर होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बार बार इसको वीआईपी कर देना, इसको इसको V A V I P question है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो एक किलोवाट हावर बराबर क्या होता है, ठीक है, एक किलोवाट हावर बराबर जूल में कन्वर्ट करके बताना है, ठीक है। तो एक किलोवाट हावर बराबर ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इसको जूल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो एक किलो, एक किलो का मतलब होता है क्या, एक किलो का मतलब क्या होता है ये चीज़, एक किलो मतलब होता है एक हज़ार, ठीक है, इसका संबंध एक हज़ार से, ठीक है। एक किलो वाट की बात कर रहा है, एक हज़ार वाट हो गया, ठीक है। किलो वाट को वाट में कन्वर्ट कर दिया, मतलब एक हज़ार वाट इंटू, ठीक है, अब समय को जो है वो सेकेंड में कन्वर्ट, ठीक है, क्योंकि जूल जो होता है वो सेकेंड से रिलेटेड रिलेशन रखता है, ठीक है। और आपका जो टाइम है हावर को क्या है सेकेंड में कन्वर्ट करना है। अब सेकेंड में कन्वर्ट करना है तो साठ मिनट का एक हावर होता है और साठ मिनट, मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, साठ गुना साठ करेंगे तो ये छः छः छत्तीस सौ हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, छत्तीस सौ हो जाएगा। और ये छत्तीस सौ का एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, छत्तीस सौ का एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये छत्तीस और ये छत्तीस ये हो गया, ठीक है, ये दो जीरो इस टाइप से हो गए और ये तीन जीरो, कुल मिला के क्या हो गया, पाँच जीरो ये हो गए, ठीक है। तो कुल मिला के ये पहला भी ऑप्शन सही है। दूसरा ऑप्शन क्या होता है कि यदि मैं इसको पॉइंट में चेंज कर दूँ, ठीक है, थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है, पॉइंट में तो दस का भाग देना पड़ता है, ठीक है, दस का क्या करेंगे हम, भाग देंगे, ठीक है। तो वो कुल मिला के <clears throat> जब ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स इंटू दस पे माइनस छः जूल हो जाएगा इसका राइट आंसर। मतलब ये है कि ए बी दोनों इसका राइट आंसर है। छत्तीस मतलब ये कि छत्तीस के बाद पाँच जीरो और तीन दशमलव छः गुणे दस पे दस पे छः की पावर जूल के बराबर भी होगा। तो ये दोनों ऑप्शन इसके राइट आंसर हैं और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, उसमें ऊर्जा का सूत्र क्या है?
ठीक है, उष्मीय ऊर्जा का क्या सूत्र होता है, ठीक है। अब उष्मीय ऊर्जा की बात कर रहा है मतलब हीट एनर्जी की बात कर रहा है। किस एनर्जी की? हीट एनर्जी। और हीट एनर्जी कहाँ है? तो हीटर में मिलेगी आपको। एक हीटर, जैसे हीटर जनरली क्या होता है, इंडक्शन हीटर होते हैं या आपका जो इमर्सन रॉड हीटर होता है, ठीक है, जिससे पानी गर्म करते हैं, या आपका गीजर जिसमें पानी गर्म करते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिक पानी गर्म करके मिलता है टेम्परेचर के हिसाब से, वहाँ पे सेंसर वो लगा हुआ रहता है, ठीक है। तो हीट एनर्जी निकालने का क्या फार्मूला है, ठीक है। तो हीट एनर्जी निकालने का फार्मूला एक चीज़ याद रखना कि जब भी अगर हीट एनर्जी का निकलना है तो हीट को एच से डिनोट करेंगे, is equal to क्या होगा, आई स्क्वायर आर टी के बराबर होता है, ठीक है। मतलब ये कि धारा का वर्ग इंटू प्रतिरोध आर इंटू टी मतलब टाइम, ठीक है। ये पूरा जो होता है वो क्या होता है, हीट हीट ऊर्जा का या ही, हीट एनर्जी का या उष्मीय ऊर्जा का फार्मूला होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा पहला ही इसका राइट आंसर होगा। उष्मीय ऊर्जा को मापने की एसआई इकाई क्या है? अब उष्मीय ऊर्जा की बात कर रहा है, कौन सी ऊर्जा की बात कर रहा है? उष्मीय ऊर्जा को या तो जूल से मापेंगे या कैलोरी से मापेंगे, ठीक है, जूल से मापेंगे या कैलोरी से मापेंगे। तो जूल की बात कर रहा है तो इसमें जूल एसआई की बात कर रहा है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की बात कर रहा है। इसका मतलब ये है कि जूल में मेजरमेंट करेंगे हम। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक कैलोरी, ये बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में मतलब ये है कि मैक्सिमम सबसे ज़्यादा बार आने वाला जो क्वेश्चन है, ये मैथ में भी, मतलब ये कि वर्कशॉप कैलकुलेशन में भी आ सकता है और थ्योरी से भी रिलेटेड है, दोनों के लिए कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। तो दोनों में आने की संभावना रहती है, ठीक है, दोनों में से कहीं ना कहीं आने की संभावना रहती है। तो एक कैलोरी बराबर, ठीक है, मतलब हीट को मापने की या उष्मीय ऊर्जा को मापने की जो इकाई होती है वो कैलोरी भी होती है, जूल भी होती है और अर्ग भी होगी, ठीक है। लेकिन जनरली हम बात कर रहे हैं कैलोरी की, तो एक कैलोरी, एक कैलोरी, एक कैलोरी इज इक्वल टू क्या होगा, ठीक है, तो एक कैलोरी इज इक्वल टू होगा चार दशमलव अठारह जूल के बराबर होता है, ठीक है। ये इंडियन स्टैंडर्ड है, एक स्टैंडर्ड होता है चार दशमलव अठारह, ये चीज़ याद रखना, चार दशमलव अठारह जूल के बराबर होता है, ठीक है। और ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है, एक कैलोरी बराबर कितना होता है, ठीक है, चार दशमलव अठारह जूल के बराबर होता है। और ये वीआईपी क्वेश्चन है, इसको बार-बार आपको बता रहा हूँ कि ये याद रखना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख, एक किलो कैलोरी, एक कैलोरी के बारे में पता है तो एक किलो कैलोरी के का निकाल सकते हो आप, एक हज़ार का मल्टीप्लाई, एक हज़ार का मल्टीप्लाई किससे करेंगे, चार दशमलव अठारह से करेंगे। किससे करेंगे, चार दशमलव अठारह से करेंगे तो क्या होगा, चार हज़ार एक सौ अस्सी आएगा, ठीक है, कितना आएगा, चार हज़ार एक सौ अस्सी आएगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो सेकंड नंबर का इसका राइट आंसर होगा। फिर एक जूल बराबर क्या होता है, अब देखो एक कैलोरी, हमको पता है कि एक कैलोरी बराबर क्या होता है, एक कैलोरी बराबर इक्वल टू के से डिनोट कर रहा हूँ मैं इसको, ठीक है। तो एक कैलोरी बराबर चार दशमलव अठारह जूल के बराबर होता है, ठीक है। तो जूल के बराबर होता है जे के बराबर, तो जूल निकालना है, ठीक है, तो कैलोरी किसके बराबर होगा, तो जे निकालना है, तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई चार दशमलव अठारह का जे से मल्टीप्लाई है, ठीक है। तो चार दशमलव अठारह को एक कैलोरी के नीचे लेके आते हैं, तो जूल बराबर क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, जूल बराबर जूल निकालना है ना, तो एक बटे चार दशमलव अठारह कर देंगे हम, ठीक है, पक्षांतर करके। तो एक दशमलव एक बटे चार दशमलव अठारह करेंगे, जब एक में चार दशमलव अठारह का भाग देंगे तो क्या आएगा, इसका राइट आंसर आता है जीरो से कम आएगा, जीरो से कम आएगा क्योंकि ऊपर एक है, मतलब यह है कि न्यूमरेटर एक है और डिनोमिनेटर चार है, ठीक है, चार दशमलव कुछ समथिंग है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, zero point two three nine इसका राइट आंसर होगा। मतलब ये कि जीरो दशमलव दो सौ उनतालीस कैलोरी के बराबर एक जूल होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब चुंबक से रिलेटेड है, है ना, मैग्नेटिक पदार्थ से रिलेटेड है और मैग्नेट से रिलेटेड है, और यहाँ से मैग्नेट से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता, चुंबकशीलता मतलब क्या होता है, तो चुंबकशीलता मतलब होता है परमिबिलिटी कहते हैं। इंग्लिश से क्या बोलेंगे बेटा इसको, परमिबिलिटी, परमिबिलिटी, ठीक है। परमिबिलिटी मतलब होता है परमिशन देना, ठीक है, या रास्ता देना या परमिशन देना को ही हम बोलते हैं परमिबिलिटी कहा जाता है। और चुंबकशीलता मतलब इंग्लिश से बोलते हैं परमिबिलिटी, और परमिबिलिटी मतलब ये होता है प्रतिचुंबकीय पदार्थ, मतलब प्रति, प्रति मतलब होता है, प्रति मतलब होता है क्या, तो इस, ये प्रति मतलब होता है डाया, ठीक है, डाईमैग्नेटिक मटेरियल बोलते हैं। प्रतिचुंबकीय पदार्थ को डाईमैग्नेटिक मटेरियल बोलेंगे, प्रतिचुंबकीय पदार्थ को क्या बोलेंगे, डाईमैग्नेटिक मटेरियल की परमिबिलिटी होती है, ठीक है। तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ, ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, आईएमपी क्वेश्चन है, इसको मार्क कर लेना है, ठीक है, ये आईएमपी क्वेश्चन है, ये याद रखना। तो प्रतिचुंबकीय मतलब dia magnetic material, magnetic नेटिक material, ठीक है। तो डायमैग्नेटिक मटेरियल की चुंबकशीलता क्या होती है, तो एक से कम होती है, जीरो पॉइंट में होती है। प्रतिचुंबकीय पदार्थ की सबसे कम चुंबकशीलता होती है और एक द, एक से कम होगी, zero point five, zero point one, zero point two, ऐसे इस टाइप के। मतलब यह है कि चुंबकशीलता की कोई इकाई नहीं होती, इसलिए मतलब यह है कि इकाई लिखना यहाँ कोई अनिवार्य नहीं है, ठीक है। तो इसलिए याद रखना कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता क्या होती है, तो एक से कम होती है, ये चीज़ याद रखना है आपको। अनुचुंबकीय पदार्थ, पैरामैग्नेटिक मटेरियल, अनु मतलब होता है पैरा और मैग्नेटिक मटेरियल, पैरामैग्नेटिक मटेरियल की चुंबकशीलता होती है, ठीक है। तो एक से दस, ठीक है, एक से दस इसकी चुंबकशीलता होती है, ये याद रखना है, ठीक है। मतलब ये कि इसमें चुंबक बनने की कुछ क्वालिटी होती है। प्रतिचुंबकीय पदार्थ में वो चुंबक के पास लेके जाएंगे तो वो विकर्षित होगा, चुंबक के पास इसको लेके जाएंगे अनुचुंबकीय पदार्थ को तो थोड़ा बहुत आकर्षित होने की क्षमता रखता है, इसका मतलब ये है। तो एक से दस इसकी चुंबकशीलता होगी और चुंबकशीलता की कोई इकाई नहीं है, हमको पता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता। लौह मतलब होता है लोह मतलब आयरन, ठीक है, और लोह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता होती है, सबसे ज़्यादा चुंबकशीलता की बात करता है, 200 से 1000 के बीच होती है, ये याद रखना है आपको, बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है ये। सबसे अधिक चुंबकशीलता किसकी, लोह चुंबकी, सबसे कम किसकी होती है तो प्रतिचुंबकी की, और मध्यम किसकी होती है तो अनुचुंबकी की। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे अधिक, सबसे कम और मध्यम से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ लेता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये सारे चीज़ याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चुंबकीय फ्लक्स को मापने की सीजीएस इकाई क्या है? वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, ये चीज़ याद रखना है, ठीक है। वीआईपी मार्क करके रख लेना है इसको, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, या तो सीजीएस पूछा जाता है या एमकेएस पूछा जाता है या एसआई पूछा जाता है, ठीक है। तो चुंबकीय फ्लक्स को मापने की सीजीएस इकाई क्या है? तो मैक्सवेल, मैक्सवेल मतलब सबसे छोटी इकाई, सीजीएस इकाई मैक्सवेल कहलाएगी। मैक्सवेल वैज्ञानिक का नाम है ये, और वैज्ञानिक मतलब छोटे वैज्ञानिक का नाम है, ठीक है। ये जो मतलब ये है कि एक एक लाइनें को मेजरमेंट करने की क्षमता रखता है ये, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स में ऐसी लाइनें होती है, मैग्नेटिक लाइन होती है, इनको एक एक लाइन को मेजरमेंट करने की क्षमता रखता है कौन? मैक्सवेल। और मैक्सवेल ही सीजीएस पद्धति में मेजरमेंट कर सकता है, ठीक है, वेबर नहीं कर सकता, वेबर बड़े फॉर्म में मेजरमेंट करता है, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स को मापने की एमकेएस इकाई क्या है? चुंबकीय फ्लक्स को मापने की एमकेएस की बात कर रहा है, मीट, ठीक है, मीटर किलोग्राम सेकेंड की बात कर रहा है। और मीटर के किलोग्राम सेकेंड की जब भी अगर कोई बात होती है तो वो वेब वेबर से रिलेटेड होता है। वेबर भी एक वैज्ञानिक था, लेकिन बड़े फॉर्म में काम करने वाला वैज्ञानिक था, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स को बड़े फॉर्म में मेजरमेंट करता था, ठीक है। किस फॉर्म में मेजरमेंट करता था? बड़े फॉर्म में मेजरमेंट करता था। और चुंबकीय फ्लक्स को मापने की बड़ी जो इकाई है या एमकेएस इकाई क्या है? वेबर होगी। ये चीज़ याद रखना है। चुंबकीय फ्लक्स को मापने की एसआई इकाई, एसआई मतलब मैंने आपको बताया एमकेएस को ही एसआई कहा जाता है और यही इसका राइट आंसर होगा वेबर, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स को मापने की अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय की बात कर रहा है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की बात कर रहा है, मतलब वेबर, ठीक है। घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए ये सारे क्वेश्चन बनाना पड़ता है, ठीक है। एक वेबर बराबर बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है, ये बार बार कॉम्पिटेटिव में भी पूछा जाता है और ऑनलाइन एग्जाम में तो पूछे जाने की संभावना रहती है। ये आईएमपी क्वेश्चन है, इसको मार्क कर लेना है, ठीक है। बार बार बता रहा हूं मैं कि जो भी IMP very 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 IMP question है उनको सारों को मार्क करके रखना है, ठीक है। एक वेबर बराबर क्या होता है?
तो ये ये चीज़ याद रखना, वेबर का मैक्सवेल से क्या संबंध है? तो एक वेबर, ठीक है, वेबर बड़ा वैज्ञानिक था और मैक्सवेल छोटा, एक वेबर किसके बराबर होता है? तो दस पे आठ, दस पे आठ मैक्सवेल के बराबर होता है। किसके बराबर? मैक्सवेल के बराबर होता है, या दस पे आठ लाइन के बराबर भी। मैक्सवेल को ही लाइन कहा, क्योंकि लाइन एक एक लाइन को मेजरमेंट करा, करता है मैक्सवेल, ठीक है। तो वेब, वेबर, एक वेबर बराबर क्या दस पे आठ मैक्सवेल भी होगा और दस पे आठ लाइन भी होगा। तो मतलब ये कि इसका राइट आंसर क्या होगा? ए बी दोनों इसका राइट आंसर होगा। फिर उसके बाद एक मैक्सवेल बराबर, ठीक है, अब एक वेबर की बात कर रहा है तो मैक्सवेल जस्ट अपोजिट, ठीक है, तो एक मैक्सवेल बराबर क्या होगा? ठीक है, एक मैक्सवेल की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है? मैक्सवेल की बात कर रहा है, और एक मैक्सवेल बराबर क्या होगा? एक बटे दस पे आठ वेबर के बराबर भी हो सकता है, या दस गुणित माइनस आठ, ठीक है, दस पे दस की पावर आठ को ऊपर लेके जाएंगे तो क्या होगा? माइनस आठ होगा, ठीक है, तो दस पे माइनस आठ के बराबर भी होगा, मतलब ए बी दोनों इसके राइट आंसर, एक बटे दस पे आठ, ठीक है, और दस पे माइनस आठ के बराबर भी होगा ये, ठीक है। फिर उसके बाद चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आईएमपी क्वेश्चन है, इसको मार्क कर लेना है, ठीक है। जो जो आईएमपी क्वेश्चन बोल रहा हूँ उसको वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन जो होते हैं उनको मार्क करके रख लेना है, ठीक है। तो चूंकि फ्लक्स घनत्व को बी से डिनोट करते हैं, किससे डिनोट करते हैं? बी, ठीक है। बी चुंबकीय फ्लक्स घनत्व मतलब यहाँ पे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को बी से डिनोट, कैपिटल बी से डिनोट करते हैं, और इसका जो फार्मूला होता है वो फाई अपान ए के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? बी बराबर होता है फाई अपान ए, ठीक है, मतलब फ्लक्स अपान मीटर स्क्वायर या एरिया, फ्लक्स अपान एरिया, एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित फ्लक्सों की मात्रा को ही क्या कहा जाता है? फ्लक्स घनत्व कहा जाता है। एकांक मतलब प्रति एकांक क्षेत्रफल पर जितने मात्राएं फ्लक्स की वो ही क्या करा जाता है? फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व कहलाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? इसका right answer phi upon A, B बराबर क्या होगा? तो फाई अपान ए, ये चीज़ याद रखना है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का सूत्र, सूत्र क्या है? तो ये बी बराबर फाई अपान ए, ये इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। फिर चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की सीजीएस इकाई, सीजीएस इकाई की बात कर रहा है, सीजीएस मतलब छोटी इकाई, और छोटी इकाई चुंबकीय फ्लक्स बी, बी को कौन मेजरमेंट करेगा? तो गॉस, गॉस वैज्ञानिक थे ये, ठीक है, छोटे फॉर्म में मेजरमेंट करते थे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को। और गॉस नामक वैज्ञानिक, गॉस नामक वैज्ञानिक के नाम में जनरली आपने पढ़े होंगे या सुने होंगे, गॉस, ठीक है, बहुत ही फेमस वैज्ञानिक थे गॉस, ठीक है, तो इन्हीं के नाम पर ये इकाई बन चुकी है, ठीक है। फिर एक चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की एमकेएस इकाई, एमकेएस की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है? एमकेएस की बात कर रहा है, ठीक है। तो एमकेएस की जब भी बात करता है तो वेबर प्रति मीटर वर्ग हो जाता है इसका राइट आंसर, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स को मापने की तो बी बराबर होता है, देखो बी बराबर फाई अपान ए, ठीक है, तो फाई, फाई मतलब होता है चुंबकीय फ्लक्स, और चुंबकीय फ्लक्स को मापने की एमकेएस इकाई क्या है? तो वेबर होगी, ठीक है, बटे ए मतलब एरिया, और एरिया को मीटर स्क्वायर में मेजरमेंट करेंगे, ठीक है। तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये चीज़ याद रखना है आपको। यदि वो बोलता है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की एसआई इकाई, ठीक है, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को मापने की एसआई इकाई की बात करता है, एसआई इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, ठीक है, एसआई की बात कर रहा है मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है। और इसकी टेस्ला, टेस्ला बड़े वैज्ञानिक थे, टेस्ला के नाम से सुना होगा, ठीक है, टेस्ला, टेस्ला कॉइल के बारे में आपने सुनेगा, और टेस्ला बहुत ही फेमस और बहुत ही बहुत ज़्यादा फेमस वैज्ञानिक थे, और इन्होंने ही क्या है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व को आ, मतलब ये एसआई इकाई के रूप में बनाया था टेस्ला नामक वैज्ञानिक ने, ठीक है, ये चीज़ याद है। टेस्ला या वेबर प्रति मीटर स्क्वायर एक ही चीज़ है, कोई अंतर नहीं है, एक ही चीज़ है, याद रखना। एक टेस्ला बराबर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर भी होता है। चुंबक वाहक बल का सूत्र क्या है? चुंबक वाहक बल मैग्नेटिक मोटिव फोर्स कहते हैं इसको, क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक, मैग्नेटिक मोटिव फोर्स, क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक मोटिव, मोटिव फोर्स कहा जाता है इसको, ठीक है। और मैग्नेटिक मोटिव फोर्स मतलब चुंबक वाहक बल का सूत्र क्या होगा, ठीक है, तो एम एम एफ कहते हैं इसको, ठीक है। तो इसका फार्मूला होगा एफ एम बराबर, एफ एम मतलब होता है एम, एम मतलब होता है मैग्नेटिक मोटिव और एफ मतलब होता है फोर्स, ठीक है। चुंबक को चलाने वाले बल को, चुंबक को, चुंबकीय बल रेखाओं को या चुंबकीय फ्लक्स को चलाने वाले जो बल को क्या, गति प्रदान करने वाले बल को क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक मोटिव फोर्स या चुंबक वाहक बल कहा जाए। जैसे विद्युत को चलाने या इलेक्ट्रॉन को चलाने वाले बल को इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोलते हैं, इसलिए चुंबक को चलाने वाले बल को क्या बोलेंगे? चुंबक वाहक बल बोलेंगे। और ये चुंबक वाहक बल का फार्मूला क्या होगा? एफ एम बराबर क्या होगा? तो एफ एम बराबर होता है एन आई, एफ एम बराबर क्या होता है? एन इंटू आई, एन मतलब नंबर ऑफ टर्न, आई मतलब करेंट। कोई भी कंडक्टर, कोई भी कॉइल है और इस कॉइल में इतने टर्न है, मान लो दो चरण, दो भी हो सकते हैं, चार भी, जितने भी अपसवान, ठीक है। और इसमें जो भी करंट फ्लो करेंगे, जिसके कारण क्या होगा, इसमें करंट फ्लो करेंगे, इसी के कारण मैग्नेटिक मोटिव फोर्स मतलब चुंबकीय बल रेखाएँ निकलेगी और गति करेगी, ठीक है। किसके कारण? करंट फ्लो होने के कारण। किसी कंडक्टर में, वो भी कंडक्टर क्या हो, कॉइल नुमा संरचना हो, उसकी कॉइल बनी हो और उसमें कोई करंट फ्लो हो रही है तो चुंबक वाहक बल की उत्पत्ति होगी, उसे ही बोला जाता है मैग्नेटिक मोटिव फोर्स कहा जाता है। तो चुंबक वाहक बल का सूत्र यहाँ इनमें से कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। एन आई अपान एल भी नहीं है, एन आई अपान ए नहीं होगा, इनमें कोई नहीं इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन इस टाइप का भी, चुंबक वाहक बल का सूत्र क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे फार्मूला एफ बराबर एफ एम बराबर एन आई, ये फार्मूला है। नेक्स्ट, चुंबक वाहक बल की इकाई क्या है? चुंबक वाहक बल मतलब एफ एम, ठीक है। एफ एम बराबर क्या होता है? तो N into I, N into I. और धारा को कैसे मापेंगे? एम्पियर से मापेंगे। और एन मतलब number of turn, number of turn मतलब यह है कि इसका फार्मूला क्या होगा, एम्पियर टर्न इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितने टर्न मारे और कितनी करंट की फ्लोवेशन कर रहे हो आप। चुंबक, चुंबकीय प्रतिष्ठभ, प्रतिष्ठभ मतलब होता है रिलक्टेंस। जैसे प्रतिश विद्युत धारा में या विद्युत से संबंधित विद्युत परिपथ में विद्युत धारा के मार्ग में रुकावट करने वाले गुण को क्या बोला, बोला जाता है, हम प्रतिरोध कहा जाता है। उसी प्रकार चुंब, चुंबक में चुंबकीय फ्लक्स के मार्ग में रुकावट करने वाले गुण को क्या बोलते हैं, प्रतिष्ठभ कहा जाता है। और प्रतिष्ठभ को इंग्लिश से बोलेंगे रिलक्टेंस। जैसे करंट को ब्लॉक करता है या करंट को रोकने का काम कौन करता है विद्युत में, रेजिस्टेंस। उसी प्रकार चुंबक को रोकने का काम कौन करता है, रिलक्टेंस। क्या बोलेंगे हम बेटा, रिलक्टेंस। ठीक है, हिंदी में बोलते हैं इसको प्रतिष्ठभ। ठीक है, और प्रतिष्ठभ का चुंबकीय प्रतिष्ठभ, चुंबकीय प्रतिष्ठभ को आर, रिलक्टेंस को आर से डिनोट करेंगे यहाँ पे भी, और ये भी आर एम मैग्नेटिक रिलक्टेंस कहा जाता है। आर एम बराबर क्या हो जाएगा, एम एम एफ, ठीक है, या एफ एम बटे एफ एम बटे क्या होगा, फाई भी हो सकता है। ठीक है, या इसका जो फार्मूला सीधा, ठीक है, आर बराबर N I upon phi, phi मतलब फ्लक्स होगा, फ्लक्स का विरोध करने वाले गुण को रिलक्टेंस बोलेंगे। कौन से, फ्लक्स के मार्ग में रुकावट करने वाले गुण को रिलक्टेंस बोलेंगे। ठीक है, एन आई मतलब होता है मैग्नेटिक मोटिव फोर्स। ठीक है, ये चीज़ याद रखना। जैसे प्रतिरोध में क्या होगा, आर बराबर वी अपन आई करते हैं कि नहीं, ठीक है, वी मतलब वोल्टेज, वोल्टेज मतलब इलेक्ट्रॉन को ढकेलता है। ठीक है, तो ये सारे चीज़ ऐसे ही इस टाइप से सॉल्व करना है आपको। ये राइट आंसर क्या होगा, एन आई अपान फाई। ठीक है, फिर उसके बाद नेक्स्ट चुंबकीय प्रतिष्ठभ की इकाई क्या होगी, एन आई, एन आई मतलब एम्पियर टर्न और प्रति वेबर, ठीक है, एम्पियर टर्न प्रति वेबर इसकी इकाई होगी, ये चीज़ याद रखना है आपको। फिर नेक्स्ट है चुंबकशीलता का सूत्र क्या है, म्यू बराबर, चुंबकशीलता मतलब होता है, चुंबकशीलता को म्यू से डिनोट करते हैं, चुंबकशीलता मतलब परमिबिलिटी होती है, और ठीक है, परमिबिलिटी मतलब म्यू हो, होगा, और म्यू को डिनोट कैसे करेंगे, इसका फार्मूला क्या होगा, तो बी अपान एच, ठीक है, बी अपान एच इसका राइट फार्मूला हो जाता है। तो म्यू बराबर क्या होगा, बी अपान एच, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है चुंबकशीलता का फार्मूला। ठीक है, बी एच कर्व भी इससे ही बनाया जाता है। ठीक है, चुंबकशीलता की इकाई, चुंबकशीलता की इकाई की बात कर रहा है तो चुंबकशीलता को मापने की कोई इकाई नहीं होती। ठीक है, ये राइट आंसर, ये बार बार एग्जाम में आईएमपी क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मार्क करके रख लेना है आपको, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये। चुंबकशीलता की इकाई क्या है, तो कोई इकाई नहीं होती चुंबकशीलता की इकाई। ठीक है, चुंबकशीलता की एसआई इकाई की बात करता है, ठीक है, चुंबकशीलता की एसआई इकाई की बात करता है तो याद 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 रखना ये, ठीक है, ये एसआई से रिलेटेड है। ठीक है, तो इसको याद रखना, हेनरी प्रति वर्ग मीटर भी होता है और न्यूटन प्रति एम्पियर वर्ग ठीक है, न्यूटन प्रति एम्पियर वर्ग भी होता है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा ए बी दोनों इसका राइट आंसर। हेनरी प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है, मतलब हेनरी, ठीक है, हेनरी मतलब हेनरी किसकी इकाई है, तो हेनरी किसकी इकाई होगी, इंडक्टेंस को मापने की इकाई, ठीक है। और इंडक्टेंस कुछ ना कुछ इंडक्टेंस होने की वजह से किसी कंडक्टर में, और ये कंडक्टर से रिलेटेड है कि चुंबकशीलता की ऐसा ही इकाई ये कंडक्टर से रिलेटेड है, मतलब ये कॉइल बना है और कॉइल में इंडक्टेंस होगा जिसकी वजह से हम हेनरी प्रति वर्ग मीटर में भी मेजरमेंट करेंगे, और न्यूटन, न्यूटन एम्पियर वर्ग मीटर में भी प्रति नहीं आएगा यहाँ पे, न्यूटन इंटू एम्पियर वर्ग मीटर, ठीक है। तो ये भी दोनों इसका राइट आंसर होगा, न्यूटन से भी रिलेटेड है और हेनरी।